Hello friends, welcome to Prep IAS। आज का लेक्चर मॉडर्न इंडिया का फर्स्ट लेक्चर है एंड इस लेक्चर में हम दो टॉपिक कवर करने वाले हैं, advent of Europeans means Europeans का भारत में आगमन and India on eve of British conquest means जब ब्रिटिश कॉन्केस्ट हो चुका था उस समय इंडिया की कंडीशन किस तरह की थी। ये दोनों टॉपिक हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। एंड दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जो लोग हमारे इस चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म दिया गया है जहां पे आप अपने रिव्यू दे सकते हैं, आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। वो सारे डाउट हम संडे को एक अलग से वीडियो बना के क्लियर कर देंगे। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। हमारे वीडियोस की सारी पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गई इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं पढ़ाई की। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि इंडिया एंड यूरोप के बीच के जो ट्रेडिंग रिलेशंस थे वो नए नए रिलेशंस नहीं थे। एंशिएंट टाइम से इंडिया एंड यूरोप के बीच में ट्रेडिंग होती आई थी, लेकिन ये जो ट्रेडिंग थी इसके डिफरेंट डिफरेंट रूट्स थे एंड डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज उनके कम्युनिटीज़ इस ट्रेडिंग में इन्वॉल्व होती थी। मीन्स हम कह सकते हैं कि इंडिया एंड यूरोप के बीच में डायरेक्ट कोई कॉन्टैक्ट था नहीं जहाँ तक ट्रेडिंग की बात है। तीन मुख्य रूट्स थे जो यूज में आते थे। पहला रूट था इंडिया से पर्शियन गल्फ, पर्शियन गल्फ से टर्की, इराक होते हुए इटली में ट्रेडिंग होती थी और इटली में भी मेनली दो सिटीज़ थी, वेनिस एंड जेनोवा। ठीक है, फर्स्ट सिटी थी वेनिस और दूसरी सिटी थी जेनोवा। ये दोनों इटली की बहुत ही फेमस हब्स थे जहाँ पे ट्रेडिंग होती थी और इटली से फिर पूरे यूरोप में ट्रेडिंग होती थी। ठीक है, तो ये तो था फर्स्ट रूट। सेकेंड रूट था इंडिया से रेड सी, रेड सी होते हुए इजिप्ट और इजिप्ट के बाद फिर से Italian cities Venice and Genoa और फिर इटली से पूरे यूरोप में ट्रेडिंग होती थी। ठीक है, जो थर्ड रूट था वो था सिल्क रूट, लेकिन ये रूट काफ़ी कम यूज में हो आ, आता था। ये इंडिया से सेंट्रल एशिया होते हुए यूरोप में इस रूट के माध्यम से ट्रेडिंग होती थी। तो दोस्तों हमने देखा कि डिफरेंट डिफरेंट रूट्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं, बट बाद में यूरोपियन लोगों को ऐसा लगता है कि हमें इंडिया का डायरेक्ट एक सी रूट ढूंढना चाहिए और ऐसा होता भी है। यूरोपियन लोग इंडिया से ट्रेडिंग करने के लिए एक डायरेक्ट सी रूट ढूंढ लेते हैं और ये रूट कौन सा होता है, पूरे अफ्रीका को कवर करते हुए इस रूट के थ्रू ये लोग इंडिया पहुंचते हैं। इसको बोलते थे Cape of good hope. ठीक है, इस रूट को बोलते थे Cape of good hope क्योंकि ये एक सेंटर था, कहाँ पे था ये, साउथ अफ्रीका का जो टिपिंग पॉइंट है उसको बोलते थे। तो एक नया रूट इन्होंने ढूंढ लिया था।
अब जो मुख्य सवाल उठता है वो ये कि इस नए trading रूट को ढूँढने की ज़रूरत क्यों पड़ी थी। तो दोस्तों अगर हम इसको समझ लेंगे तो हमारा लेक्चर काफ़ी आसान हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमें एक टर्म है मर्केंटाइल, इसको समझना होगा। काफ़ी बार ये टर्म हमारे सामने आएगी एंड इस फेज़ को मर्केंटाइल फेज़ भी बोलते हैं। मर्केंटाइल बेसिकली एक बिजनेस एंटरप्राइज होती है जिसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट को बनाना, और ये प्रॉफिट किस तरह से बनाया जाता है? trading के माध्यम से। ठीक है, ये कंपनी गुड्स को सस्ता खरीदती हैं और उसको महंगा बेच देती हैं और इससे जो प्रॉफिट बनता है उससे ये अब अपना काम चलाती हैं। और क्योंकि प्रॉफिट ही इनका मोटिव होता है तो ये लोग ऑब्वियस सी बातें चाहेंगे कि कंपटीशन कम से कम रहे, क्योंकि कंपटीशन होगा तो प्रॉफिट पे उसका असर पड़ता है। इसलिए इस पूरे फेज में यूरोप में बहुत सारी trading कंपनीज बनी और वो सब ट्रेड करना चाहती थी, प्रॉफिट कमाना चाहती थी। ठीक है दोस्तों, तो ये तो हो गई पहली चीज़। अब हम बात करते हैं कि क्यों यूरोपियन को नया रूट ढूंढने की ज़रूरत पड़ी। दोस्तों सबसे पहली बात, इंडियन स्पाइसेस एंड टेक्सटाइल्स की पूरे यूरोप में काफ़ी डिमांड थी। वो डिमांड क्यों थी? क्योंकि विंटर में यूरोपियन लोग मीट पे डिपेंडेंट होते थे एंड मीट को प्रिजर्व करने के लिए उन्हें स्पाइसेस चाहिए होती थी, सॉल्ट एंड पेपर। ठीक है, और वो इंडिया में मिलता था, इसलिए उसकी काफ़ी डिमांड थी एंड उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता था। तो ये तो फर्स्ट पॉइंट था। दूसरा पॉइंट ये था कि 1453 में क्या होता है कि टर्किश कंट्रोल स्टेब्लिश हो जाता है कॉन्स्टेंटिनोपोल पे। ओटोमान टर्क्स जो हैं वो कब्जा कर लेते हैं। तो इससे होता क्या है कि जो रूट्स थे, जो पुराने जो रूट्स थे वो इतने सेफ नहीं रहते, उन पे टैक्सेस वगैरह बढ़ जाते हैं, तो मीन्स प्रॉफिट पे कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट पड़ता है। तो दूसरा रीज़न तो ये था कि रूट्स जो थे वो अब सेफ नहीं थे। और दोस्तों तीसरी जो चीज़ थी मोनोपोली। जो हमने अर्लियर रूट्स देखे थे उसमें जितने भी एशियन पार्ट था ट्रेड का उस पर अरब मर्चेंट्स की मोनोपोली थी, जबकि जो यूरोपियन पार्ट था उस पर इटली के जो मर्चेंट्स थे वेनिस एंड जेनोवा के, उनकी मोनोपोली हुआ करती थी। और क्योंकि ये एक मर्केंटाइल फेज था, इनका ऑब्जेक्टिव था कंपटीशन को कम से कम करना ताकि प्रॉफिट बढ़ाया जा सके, तो इसलिए ये जो नए नेशन थे यूरोप के उनको इस ट्रेड में शामिल नहीं होने देते थे। और मेनली स्पेन एंड पुर्तगाल थे जो कि इस, इस ट्रेड के बिजनेस में आना चाहते थे क्योंकि काफ़ी प्रॉफिट था, ठीक है, बट इनको शामिल नहीं होने दिया जा रहा था। इसके अलावा जो इंडिया था वहाँ पे प्रीशियस मेटल्स काफ़ी मिलती थी, जैसे कि gold and silver, and gold and silver की इन European countries को काफ़ी डिमांड थी क्योंकि एक इफेक्टिव एक मीडियम था एक्सचेंज का, इसलिए ये लोग चाहते थे कि हमें प्रीशियस मेटल्स मिले। तो ये सभी तमाम कारण थे जिसकी वजह से जो European countries थी जो कि ऑलरेडी इस ट्रेड में शामिल नहीं थी, उनको लगा कि हमें डायरेक्ट जो है India से trading करनी चाहिए और इसके लिए फिर हमें नया एक जो है सी रूट ढूंढना होगा, जो कि प्रोसेस स्टार्ट होता है फिफ्टींथ सेंचुरी में। अब ये तो थे कारण कि किन कारणों की वजह से जो है India की खोज हुई, ठीक है। बट उसके बाद कुछ एडेड एडवांटेज भी थे European countries के पास। वो एड, वो एडवांटेज क्या थे? सबसे पहले तो था कि फिफ्टीन सेंचुरी यूरोप में रेनेसेंस की स्पिरिट चल रही थी, ठीक है, और उसका एक इंपॉर्टेंट पिलर था कॉल फॉर एक्सप्लोरेशन, मीन्स आपको नई नई कंट्रीज़ को ढूंढना है, उनको फाइंड आउट करना है। इसी फेज में शिप बिल्डिंग एंड नेविगेशन की काफ़ी अच्छी अच्छी टेक्निक्स ईजाद हुई, उनका इनोवेशन हुआ, जिससे जो एक्सप्लोरेशन की कॉल थी उसमें काफ़ी मदद मिली। Then इसके अलावा इस फेज में जो European countries थी उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो रहा था। क्यों? क्योंकि जो कल्टीवेशन के अंडर जो लैंड थी उसका एक्सपेंशन हो रहा था, नई नई टेक्निक्स यूज में हो रही थी, जैसे कि साइंटिफिक क्रॉप मैनेजमेंट, ये सब चीज़ें काम में आ रही थी। तो इसका इफेक्ट क्या हुआ कि मीट की सप्लाई बढ़ रही थी, और जब मीट की सप्लाई बढ़ रही है तो मीन्स आपकी डिमांड बढ़ रही है किस चीज़ की? स्पाइसेस की, ठीक है। तो ये एक एडेड एडवांटेज था, क्योंकि ये ट्रेड पूरा प्रॉफिट वाला ट्रेड था, डिमांड बढ़ रही है तो लोग ऑब्वियस सी बात है इस ट्रेड में घुसना चाहेंगे। और क्योंकि ये फेज ही मर्चेंटाइल फेज थी, मर्केंटाइल फेज थी, तो सभी कंट्रीज़ के लोग इस फेज में शामिल होना चाहते थे, ठीक है। अब इस इकोनॉमिक डेवलपमेंट से हुआ क्या? प्रॉस्पेरिटी बढ़ी, ठीक है, लोगों के पास पैसा आया, और पैसा आया तो उनकी डिमांड बढ़ी ओरिएंटल लग्जरी गुड्स की, जिसके लिए India फेमस था। तो हमने देखा कि क्या कारण थे और ये सब चीज़ें थी कि क्या एडेड एडवांटेज था, इसलिए जो है नई नई कंट्रीज स्पेन, पुर्तगाल के लोग नया एक सी ट्रेड रूट ढूंढने में लग गए। अभी सबसे पहले जो इनिशिएटिव लिया था वो इनिशिएटिव लिया था पुर्तगाल एंड स्पेन ने, और ये लोग इतने मतलब इनमें जुनून था एक नया रूट ढूंढने का कि जो पुर्तगाल के जो प्रिंस हेनरी थे उनका निकनेम था नेविगेटर। तो इस चीज़ से आप समझ सकते हो कि इन लोगों में कितना ऑब्सेशन था। And friends, Prince Henry navigator ये prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं हिस्ट्री से संबंधित, ठीक है। अब 1494 में क्या होता है, कोलंबस जो कि स्पेन से बिलोंग करते हैं वो India की खोज के लिए निकल पड़ते हैं। उनको लगता है कि उन्होंने India खोज लिया, बट होता क्या है कि वो India की जगह अमेरिका को खोज कर लेते हैं, ठीक है। तो 1494 में स्पेन के कोलंबस अमेरिका की डिस्कवरी करते हैं, राइट, ठीक है। तो ये तो हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकंड था 1498 में पुर्तगाली थे वास्को डी गामा, ये भारत की खोज करते हैं और ये भारत में सबसे पहले कहाँ पे आते हैं? कैलिकट। कैलिकट ये कैलकटा, ये, अ, सॉरी, ये केरला का एक पार्ट है कैलिकट, और इस जर्नी में इनका साथ दिया था गुजराती पायलट अब्दुल माजिद ने। इस पे सवाल पूछा जा सकता है। और इन्होंने कौन सा रूट लिया था, वो जो मैंने आपको पहले बताया था, यूरोप से अफ्रीका होते हुए ये इंडिया पहुंचे थे। और ये डिस्कवरी इतनी, अ, इम्पोर्टेंट थी कि जो एडम स्मिथ थे उन्होंने इस चीज़ को हाईलाइट किया था कि discovery of America and Cape route to India were the two greatest and most important events recorded in the history of mankind. तो दोस्तों ये क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ सकता है, ठीक है। ये स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये किसका स्टेटमेंट है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट होगा, ठीक है दोस्तों। तो पोर्तुगालीज एंड जो स्पेन थे ये निकल पड़े थे और अपनी जर्नी पे नए नए कॉन्टिनेंट्स को ये लोग ढूंढ रहे थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जस्ट ए मिनट। जब पोर्तुगालीज आए तो उसके साथ साथ समय के साथ डिफरेंट डिफरेंट European Countries भी भारत में आने लगी। और दोस्तों क्योंकि मैंने बताया था कि मर्केंटाइल फेज था, काफ़ी प्रॉफिटेबल ट्रेड थी, तो सब लोग इसमें शामिल होना चाहते थे और प्रॉफिट कमाना चाहते थे। यहाँ पे मैंने European Countries को मेंशन किया है और वो किस ईयर में, अ, भारत में आई थी ये मैंने मेंशन किया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सबसे पहले Portuguese आए थे 1498 में, then English जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1600 में, then Dutch, अ, 1602 में, अ, डेन्स जो कि डेनमार्क से बिलोंग करते थे 1616 में, एंड सबसे लास्ट में आए थे फ्रेंच 1664 में, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए कहानी है क्या है कि ट्रेड में सभी लोग प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, ठीक है, और कंपटीशन काफ़ी टाइट है। तो शुरुआत क्या होता है कि ये लोग आपस में, अ, अ, इनके बीच में वॉर होती है, ठीक है, क्योंकि कंपटीशन जितना ज़्यादा होगा तो इनके प्रॉफिट्स कम हो रहे थे, ठीक है, तो ये लोग एक दूसरे को एलिमिनेट करना इन्होंने स्टार्ट किया, ठीक है। तो इनके बीच में काफ़ी सारी वॉर्स होती हैं और फिर लास्ट में जो इंग्लिश होते हैं वो इस वॉर में जीत जाते हैं, ठीक है। मीन्स ये चीज़ तय हो जाती है कि भारत पे जो ट्रेडिंग होगी वो इंग्लिश की होगी, ठीक है। और इस फेज के बाद इंग्लिश लोग क्या करते हैं, जो, जो इंडियन डायनेस्टीज थी, जो मुगल्स थे, उनके साथ फाइट करते हैं और फिर बाद में उनको भी एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद इंग्लिश का जो शासन था, जो, अ, टेरिटोरियल ऑक्यूपेंस था, वो पूरा हो जाता है। तो ये पूरी फेज है और इसको हम एक एक करके समझेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हमने देखा कि, अ, कौन-कौन सी कंट्री कब कब भारत में आई थी, इस पे क्वेश्चन पूछा जा, अ, चुका है। ये 2007 में क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे लास्ट में कौन यूरोपियन भारत में आए थे, ये मैंने आपको बता दिया। साथ ही साथ डिफरेंट बैटल्स थी, उनकी टाइमलाइन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये सब हम कवर करेंगे, ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों।
अब फ्रेंड्स, ये जब नया ट्रेड रूट मिला था अमेरिका का भी इंडिया का भी, तो इससे क्या हुआ कि यूरोपियन कंट्रीज़ का काफ़ी एडवांसमेंट हुआ और उनके पास कैपिटल फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा हो गया। इसके पीछे क्या कारण थे? आ, सबसे पहला तो कि ये जो कॉन्टिनेंट्स थे, भले ही इंडिया हो या अमेरिका हो, ये प्रीशियस मेटल्स में काफ़ी रिच थे, जैसे गोल्ड सिल्वर में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। दूसरी बात, ये यूरोपियन जो मैन्युफैक्चरर्स थे उनके लिए मार्केट का काम करते थे, क्योंकि इतने सारे लोग हैं तो अच्छा खासा मार्केट मिलता था, ठीक है। तीसरी चीज़ थी, जब अफ्रीका का पेनिट्रेशन हुआ तो अफ्रीका में इनको काफ़ी सारा गोल्ड मिला, आइवरी मिला, और सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ थी वो थी स्लेव ट्रेड, ठीक है। अफ्रीका को तो इन्होंने स्लेव ट्रेड के लिए फेमस कर दिया था। और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ हमें समझनी होगी, ट्रायंगुलर ट्रेड। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ट्रायंगुलर ट्रेड क्या थी, तो ये वो ट्रेड थी जो यूरोपियन कंट्रीज फॉलो करते थे। इसमें दोस्तों बेसिकली क्या था, सबसे पहले मैं एक ट्रायंगल बनाता हूँ। ये जो यूरोपियन कंट्रीज होती थी ये यूरोपियन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को शिप में डालती थी, ठीक है, और उनको लेके पहुंचती थी अफ्रीका में, ठीक है। तो यूरोप से ये शिप्स चलते थे अफ्रीका में, ठीक है, और इनके पास क्या होते थे, यूरोपियन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, और ये इन गुड्स को अफ्रीका में जो निग्रोस थे, जो स्लेव्स थे, उनके बदले एक्सचेंज करते थे, ठीक है। तो ये तो हो गया फर्स्ट थिंग, फर्स्ट रूट ये था। अब ये शिप्स अफ्रीका से जाते थे, इनकी जो कॉलोनीज थी, भले इंडिया हो या अ, अमेरिका हो, वहाँ पे इन स्लेव्स को वो लेके जाते थे और उनको एक्सचेंज करते थे जो कॉलोनियल प्रोड्यूस होता था, भले वो प्लांटेशन का हो या फिर माइंस का हो, उससे ये लोग उसको, अ, एक्सचेंज करते थे। तो ये हो गया सेकंड फेज। अफ्रीका से ये लोग जाते थे कॉलोनीज में, ठीक है, और वहाँ पे स्लेव्स को एक्सचेंज करते थे, किसके बदले, कॉलोनियल प्रोड्यूस के बदले। अब फिर इन शिप्स को ये फिर से कॉलोनीज से यूरोप में लेके जाते थे और इनके पास होता था कॉलोनियल प्रोड्यूस, भले वो प्लांटेशन का हो या माइंस का हो, और फिर उसकी ट्रेडिंग ये यूरोप में करते थे। तो इस ट्रेड को बोला गया था ट्रायंगुलर ट्रेड, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के हिसाब से भी, मेंस के हिसाब से भी आपको पता होनी चाहिए। और इस ट्रेड के माध्यम से यूरोपियन कंट्रीज ने काफ़ी सारा पैसा कमाया, इसलिए वो काफ़ी रिच भी थी, काफ़ी सारे इन्वेंशन हुए, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुई, उसका पैसा इसी ट्रेड से आता था, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करेंगे, जब हमने देखा कि Portuguese भारत में आए, अब दोस्तों हमें देखिए क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है कि जैसे Portuguese आए तो उनमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट उनके ऑफिशियल्स थे, उनकी क्या पॉलिसीज़ थी, उन्होंने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट काम किए, और जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस थे जहाँ पे उन्होंने अपने फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश करी वो किस ईयर में करी, ठीक है, उनके बीच में क्या-क्या फाइट्स हुई जो डिफरेंट कंट्रीज आई थी, तो वो सब हमें देखना है और उसी पे हमारा फोकस होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं Portuguese की। तो Portuguese जब भारत में आए थे तो उनका मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि वो जो ईस्टर्न ट्रेड है उसको मोनोपोलाइज करेंगे और जितना भी अरब से जो कंपटीशन मिलता है उसको एक्सक्लूड करना है। तो शुरू से इनकी पॉलिसी ये थी कि जो, अ, अरब मर्चेंट्स हैं उनको एलिमिनेट करना है, ठीक है। इनके ऑफिशियल्स थे पेड्रो एल्वारेज कैब्रल, ये 1500 में इन्होंने कैलिकट में फैक्ट्री स्टेब्लिश करी थी। अब ये फैक्ट्री क्या होती है अभी हम थोड़ी देर में देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद कैलिकट, कैननोर, कोचीन, ये सब इनके इंपॉर्टेंट trading सेंटर्स बन जाते हैं, ठीक है। और एक बार जब इनकी फैक्ट्री स्टेब्लिश हो गई तो उसके बाद इन्होंने जो इनकी trading एक्टिविटीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको सिक्योर करने के लिए उन trading सेंटर्स को फोर्टिफाई करना स्टार्ट कर दिया, मीन्स उनकी किलाबंदी स्टार्ट कर दी। तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि ये अपना एक अधिकार जता रहे थे इंडियन टेरिटरी पे इस फोर्टिफिकेशन के थ्रू, ठीक है दोस्तों। अब ये फैक्ट्रीज क्या होती हैं? ये फैक्ट्रीज जनरली एक, अ, फोर्टिफाइड एरिया होता है, मीन्स किलाबंदी वाला एरिया होता है, जहाँ पे वेयर हाउसेज होते हैं, मीन्स स्टोर हाउसेज होते हैं, ऑफिसेज होते हैं, ठीक है, और जो कंपनी के एम्प्लॉय हैं उनके हाउसेज होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें समझना होगा कि इन फैक्ट्रीज में किसी भी तरह की मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी नहीं हो सकती है। अ, प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ये ऑप्शन देके आपको घुमा दिया जाएगा कि इसमें कुछ मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी भी होती है, बट नहीं होती है, ठीक है। एंड ये जो कंपनी के सर्वेंट्स होते थे इनकी तीन रैंक में इनको डिवाइड किया जाता था। फर्स्ट राइटर्स, सेकंड है फैक्टर्स और तीसरा है मर्चेंट। अब ये फैक्टर क्या होते थे? ये जो यूरोपियन trading कंपनी की trading एक्टिविटीज़ के ऑफिशियल इंचार्ज होते थे उसको हम फैक्टर्स बोलते थे। तो फैक्टर्स एंड फैक्ट्री ये आपस में जुड़े हुए हैं। फैक्ट्री वो एरिया होगा, वो फोर्टिफाइड एरिया होगा और उसका इंचार्ज कौन होगा, उसको फैक्टर बोला जाएगा। एंड दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरह से प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो की टर्म्स के बेसिस पे पूछे जाते हैं, जैसे कि इस बार औरंग वगैरह पे पूछा गया था, मिरासीदार पे पूछा गया था। तो इसलिए ये जो की वर्ड्स हैं जो एनसीईआरटी में साइड में मेंशन किए जाते हैं ब्लॉक बना के, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हो गया फैक्ट्री क्या होती है, फैक्टर्स क्या होते हैं, ठीक है। अब हम फिर से चलते हैं हमारे, अ, टॉपिक पे, पुर्तगाल के ऊपर। तो सेकंड जो ऑफिसर के जो, अ, गवर्नर थे वो थे फ्रांसिस्को दे अल्मीडा। ये 1505 में भारत आते हैं, ठीक है। और इनको क्या चीज़ बताई गई थी कि आपको अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट करना है, मुस्लिम ट्रेड को आपको डिस्ट्रॉय करना है। तो इनका शुरू से ऑब्जेक्टिव क्लियर था, ठीक है। और इस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए जो इन्होंने पॉलिसी अपनाई थी उसका नाम था ब्लू वाटर पॉलिसी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Blue water policy Francisco de Almeida की थी और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, Portuguese को इंडियन ओशियन का मास्टर बनाना, मतलब पूरी trading पे मोनोपोली बना लेना, ये इनका ऑब्जेक्टिव था और ये पॉलिसी थी ब्लू वाटर पॉलिसी। इस पर एक सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। अब इसके बाद में जो ऑफिसर आए थे वो थे अल्फांजो दे एल्बरेक। ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको भारत में Portuguese पावर का रियल फाउंडर माना जाता है। अब देखिए इन्होंने क्या-क्या चीज़ें की थी। सबसे फर्स्ट चीज़ थी, इन्होंने दूसरे शिप्स के लिए एक परमिट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, ये पॉइंट हमें याद होना चाहिए। दूसरी बात, 1510 में, 1510 में सुल्तान ऑफ बीजापुर से इन्होंने गोवा को एक्वायर कर लिया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है हिस्ट्री का, क्योंकि फर्स्ट इंडियन टेरिटरी थी जो यूरोपियन के पास गई थी वो थी गोवा, ठीक है। 1510 में सुल्तान ऑफ बीजापुर से अल्फांजो दे एल्बर, एल्बरेक ने इसको एक्वायर कर लिया था, ठीक है। इसके बाद इन्होंने कुछ सोशल रिफॉर्म्स भी किए थे, उसमें था अबोलिशन ऑफ सती, ये भी हमें याद होना चाहिए। एंड ये जो Portuguese थे ये सेटल हो गए थे भारत में, गोवा के आसपास ये सेटल हो गए थे, तो इसलिए जो Portuguese मैन थे उनको इंकरेज किया गया कि आप लोकल वाइस लो, ठीक है, क्योंकि उससे आपको सेटल होने में काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। तो ये पॉइंट भी हमें याद होना चाहिए। Then इसके बाद, अ, कुछ कुछ Portuguese ऐसे थे जो कि विलेज लैंडलॉर्ड्स बन गए, ठीक है। नए नए क्रॉप्स इंट्रोड्यूस की, जैसे कि टोबैको, कैश्यू नट, इन सब पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, तो ये हमें पता होना चाहिए। कुछ, अ, सिटीज़ में सेटल हो गए, आर्टिशन बन गए, कुछ मास्टर क्राफ्ट्समैन बन गए। तो इस तरह से जो Portuguese थे वो ब-, अ, गोवा उसके आसपास सेटल होना स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है। अब जो नेक्स्ट जो ऑफिसर थे वो थे नीनो दे चुन्हा, ठीक है। ये 1529 में भारत में इनकी पोस्टिंग होती है, ठीक है। और आते ही ये क्या करते हैं कि जो Portuguese गवर्नमेंट का हेडक्वार्टर था उसको कोचिन से गोवा में शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये भी हमें पता होना चाहिए, कोचिन से गोवा में शिफ्ट किया था नीनो दे चुन्हा ने, ठीक है, जो 1529 में भारत में आए थे। इसके अलावा Portuguese का इन्फ्लुएंस बंगाल में इन्होंने स्टार्ट किया था और हुगली में इन्होंने अपना हेडक्वार्टर बाद में शिफ्ट किया था, ठीक है। तो ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हुगली में, अ, Portuguese इन्फ्लुएंस किसने किया था? नीनो दे चुन्हा ने, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब हम बात करेंगे कि Portuguese के लिए फेवरेबल कंडीशंस क्या थी जिसकी वजह से वो भारत में आए और अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ को प्रमोट कर पाए। काफ़ी सारे कारण थे और prelims में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और, और आपसे पूछा जाएगा कि कौन-कौन सी फेवरेबल कंडीशंस थी। तो सबसे पहला तो ये था कि जब Portuguese भारत में आए थे तो उस समय काफ़ी सारे स्मॉलर किंगडम्स थे जिनकी पावर बहुत कम थी, वो Portuguese के सामने टिक ही नहीं पाते थे, ठीक है। दूसरी ये थी कि जो इंडियन किंग्स थे उनके बीच में आपस में काफ़ी सारी, अ, म्यूचुअल राइवलरीज होती थी, वो लड़ते झगड़ते रहते थे, ठीक है।
देन तीसरी चीज़, जो Portuguese थे इनकी नेवल स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी थी। मैंने आपको पहले बताया रेनेसेंस वाला फेज चला था, कॉल फॉर एक्सप्लोरेशन था, तो इन्होंने काफ़ी फोकस किया था अपनी नेवल स्ट्रेंथ पे। और वहीं अगर India की बात करें तो India में ये स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिलती थी। इसके अलावा जो Portuguese ऑर्गेनाइजेशन था वो काफ़ी अच्छी थी, उसमें यूनिटी होती थी और वो India में मिसिंग थी, ठीक है। देन जो Portuguese के शिप्स थे उनमें तोपें थी, उनमें कैनन लगी होती थी और उसका सामना इंडियन लोग नहीं कर पाते थे, ठीक है। देन नेक्स्ट चीज़ आती है कि जो, अ, Portuguese थे वो मुगल एम्परर से ट्रेडिंग कंसेशन लेने में कामयाब रहते हैं। ऐसा क्यों, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। हाई सीज पे उनका कंट्रोल था और इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी थी कि शुरुआत में ये लोग साउथ India में ही आए थे, ठीक है। और साउथ India जो था वो मुगल इन्फ्लुएंस से बाहर था, इतना उनका इन्फ्लुएंस वहाँ पे था नहीं, इसलिए भी, अ, Portuguese भारत में अपना जो है इस्टेब्लिशमेंट कर पाए थे। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि Portuguese जो थे वो पहले यूरोपियन थे जो कि भारत में आए थे 1498 में, और ये सबसे आखिरी यूरोपियन थे जो कि भारत से गए थे 1961 में। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, Portuguese first European to come to India and last to leave, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हमने देखा कि फेवरेबल कंडीशंस क्या थी। अब अगला जो टॉपिक है वो है Religious policy. Portuguese की Religious policy, अ, Religious policy थी जिसका उनको काफ़ी नुकसान भी हुआ बाद में, क्योंकि ये क्या करना चाह रहे थे कि ये क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करना चाह रहे थे भारत में, सबसे पहला पॉइंट। और दूसरा था कि जितने भी मुस्लिम हैं उनको हम परसिक्यूट करेंगे, क्योंकि शुरू से इनका रहा था कि हम जो अरब मर्चेंट्स हैं उनके खिलाफ तो इनकी खुन्नस थी, ठीक है, कि उनको हमको एलिमिनेट करना है। तो टू परसिक्यूट ऑल मुस्लिम्स ये इनकी Religious policy थी। और जहाँ तक हिंदू की बात करें तो शुरुआत में तो ये काफ़ी टॉलरेंट थे हिंदूज़ के प्रति, बट बाद में उनके साथ भी इन्होंने, अ, गलत व्यवहार करना स्टार्ट कर दिया था। अब ये लोग अकबर को भी, जो मुगल एम्परर थे, उसको भी कन्वर्ट करना चाहते थे, ठीक है। तो इसके लिए तीन मिशंस भेजे गए, मीन्स तीन बार डिफरेंट डेलीगेशन गया अकबर के दरबार में और उनको बताया कि क्रिश्चियनिटी में क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट मिशन था वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उसके लीडर थे पैड्रे रुडोल्फ एक्वाविवा। ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ये नाम है तो आपको पता होना चाहिए कि जो फर्स्ट मिशन था उसके लीडर थे पैड्रे रुडोल्फ एक्वाविवा, और साथ ही साथ इसके एक मेंबर थे मोनसेरेटे, ठीक है। इन मोनसेरेटे ने क्या कहा था, इन्होंने अपना ऑब्जर्वेशन में लिखा है कि द एक्सेसिबल एम्परर, अकबर को एक्सेसिबल एम्परर बताया है। इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि द एक्सेसिबल एम्परर अकबर ये किसने कहा था, तो मोनसेरेटे ने, जो कि फर्स्ट मिशन के मेंबर थे, उन्होंने इस चीज़ को मेंशन किया था कि लोग आराम से अकबर से मिल सकते थे और वो मोस्ट एक्सेसिबल एम्परर उनको बताया गया था, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हो गई Religious policy. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, अ, वो क्या है कि मुगल से Portuguese का जो शुरुआत में फेवर था वो धीरे-धीरे ख़त्म होता गया और ये एक वजह भी थी उनके पतन की भारत में, ठीक है। और इसमें काफ़ी सारे, अ, इसके, अ, रीजंस थे कि क्यों ये फेवर का लॉस हुआ। सबसे पहला पॉइंट तो ये था कि देखिए Portuguese के बाद ब्रिटिश भी भारत में आए थे और वो भी, अ, ट्रेडिंग करना चाहते थे, तो उन्होंने भी मुगल से, अ, ट्रेडिंग कंसेशन लेने स्टार्ट किए, तो इससे Portuguese लोग काफ़ी नाराज़ हुए थे, ठीक है। और फिर बाद में, अ, 1612 में Portuguese एंड ब्रिटिश के बीच में फाइट भी होती है सूरत में, और इसमें जो इंग्लिश लोग होते हैं वो जीत जाते हैं। तो जब इंग्लिश लोग Portuguese को हरा देते हैं तो जो मुगल एम्परर थे जहांगीर, उनको काफ़ी मतलब वो इम्प्रेस होते हैं इंग्लिश से, तो इस वजह से भी जो Portuguese का फेवर था वो कम हुआ। इसके अलावा कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी थी Portuguese की जो कि गलत थी, जैसे कि वो पायरेसी वगैरह में इन्वॉल्व थे, तो इससे डायरेक्ट नुकसान हुआ मुगल गवर्नमेंट को, तो ये भी एक कारण था लॉस ऑफ फेवर का। Then last में जब शाहजहाँ का कार्यकाल आया तो उस, अ, कार्यकाल में जितना भी एडवांटेज था जो Portuguese के पास था वो सब इन्होंने खो दिया था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसके राइन में, किसके कार्यकाल में, अ, Portuguese ने अपने सारे एडवांटेज खो दिए थे, तो उसका आंसर होगा शाहजहाँ, ठीक है दोस्तों। तो ये सब इंपॉर्टेंट, अ, पॉइंट्स हैं, अ, कीवर्ड्स हैं जिन पे क्वेश्चन बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, हमें पता होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये, ये तो हो गया कि किन कारणों की वजह से, अ, इन्होंने अपना फेवर खो दिया। अब हम बात करते हैं कि Decline of Portuguese की। अगर हम एटीन सेंचुरी देखें तो एटीन सेंचुरी आते आते जो Portuguese का जो कमर्शियल इन्फ्लुएंस था वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। और इसके पीछे बहुत सारे कारण थे, जैसे कि जो पावरफुल डायनेस्टीज थी उसका उदय होता है, भले वो इजिप्ट हो, पर्शिया हो, India की बात करें तो मराठास थे, तो उन्होंने इनको काफ़ी टक्कर दी, ठीक है। Religious policy of Portuguese जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, अ, इनकी डिसऑनेस्ट, अ, ट्रेड प्रैक्टिसेस थी, हमने देखा, अ, पायरेसी वगैरह में इन्वॉल्व थे, तो उससे इनका डिक्लाइन हुआ। Then, अ, ब्राज़ील की डिस्कवरी होती है और जो Portuguese लोग होते हैं ये अपना जो अटेंशन है ये डाइवर्ट कर देते हैं ब्राज़ील के ऊपर। इस, इसलिए भी ये कारण था कि Portuguese भारत में इतना इन्वॉल्व फिर होने नहीं लगे, क्योंकि इनका पूरा जो अटेंशन था वो ब्राज़ील में चला गया था, ठीक है दोस्तों। Then अगला नेक्स्ट रीजन क्या था, अ, नेक्स्ट कारण ये था, जस्ट ए मिनट, कि 1580-81 इसमें क्या होता है, यूरोप में स्पेन एंड पोर्तुगल का यूनियन हो जाता है, ठीक है। पहले तो ये दोनों किंगडम अलग-अलग थे, बाद में ये एक हो जाते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जिन भी वॉर्स में स्पेन इन्वॉल्व था अब पोर्तुगल भी उसमें शामिल हो गया, तो इनके जो फोकस थे वो डाइवर्ट हो गए, ठीक है। एक तो ब्राज़ील मिल गया तो वहाँ पे डाइवर्ट हुआ, दूसरा जो यूरोपियन वॉर्स थी उसमें ये शामिल हो गए, इस वजह से भी, अ, जो इनका, अ, डिक्लाइन था वो स्टार्ट हो गया था India में, ठीक है। Then Portuguese के पास जो सबसे बड़ा एडवांटेज था वो ये था कि उनकी जो नॉलेज थी समुंदर वाली, सी नॉलेज जो थी वो लॉस्ट हो गई, क्योंकि इंग्लिश डच बाद में आए और इनके पास काफ़ी अच्छी नॉलेज हो गई थी, तो पहले जो मोनोपोली थी Portuguese के पास वो अब नहीं रही, ठीक है। Then English and Dutch इनके पास काफ़ी सारे अच्छे रिसोर्सेज थे, ठीक है, जो कि Portuguese के पास नहीं थे, तो ये भी एक कारण था। अ, उसके बाद Portuguese के पास क्या था, गोवा उनका सबसे इंपॉर्टेंट सेंटर था, बट जब विजयनगर एम्पायर का फॉल हुआ तो गोवा की इंपॉर्टेंस काफ़ी कम हो गई, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है कि जो, जो आपका सबसे पावरफुल सेंटर है जिसकी इंपॉर्टेंस ही ख़त्म हो गई तो फिर आपका डिक्लाइन तो होना ही है, ठीक है। और अगर हम Portuguese मर्चेंट्स की बात करें तो उनके पास इतनी पावर नहीं थी जितनी पावर उनके काउंटर पार्ट्स के पास में थी, इसलिए ये तमाम वो कारण थे जिसकी वजह से Portuguese का डिक्लाइन हुआ। अब दोस्तों ये सब इंपॉर्टेंट है हमारे प्रीलिम्स के लिए, क्योंकि हर पॉइंट पे क्वेश्चन बन सकता है। अगर हम डिक्लाइन की बात करें तो चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से क्या कारण थे Portuguese के डिक्लाइन होने के, इसलिए ये सब चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब हमने ये तो देख लिया कि क्या उन कारण थे जिसकी वजह से उनका डिक्लाइन हुआ, बट कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी थी जो हमने Portuguese से सीखी। सबसे पहला तो ये था कि इमरजेंस ऑफ नेवल पावर, जो कि India में था ही नहीं, तो एक नेवल पावर पे फोकस बढ़ा। तमाम जो उसके बाद की European countries आई थी उनकी नेवल पावर काफ़ी अच्छी थी। Then, uh, military में काफ़ी इनोवेशन किया था Portuguese ने, जो India में भी देखने को नहीं मिलता था। अच्छे अच्छे आर्मर, गन्स वगैरह ये लोग यूज़ करते थे, ठीक है। Then जो सी टेक्निक्स इनकी अच्छी थी सही, वो तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। बट देखिए दोस्तों, क्योंकि इनकी रिलीजियस पॉलिसीज़ भी थी तो इनके जो मिशनरीज वगैरह भारत में आते थे तो वो टीचर्स भी होते थे और आर्ट्स के पैट्रॉन भी थे। तो उससे क्या फ़ायदा हुआ India में कि जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर था उसमें काफ़ी मदद मिली। तो ये इनकी सिग्निफिकेंस है जो हमें पता होनी चाहिए। तो दोस्तों Portuguese तो यहीं पे ख़त्म हो गया, इतना हमें जानना जरूरी है Portuguese के बारे में, और काफ़ी शॉर्ट में मैंने इसको आपको समझाया है, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं जो नेक्स्ट European कम्युनिटी थी वो थी डच। डच की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो 1602 में बनी थी, ठीक है। और 1605 में ये अपनी फर्स्ट फैक्ट्री, जो इनका पहला ट्रेडिंग सेंटर था, ये मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में इस्टेब्लिश करते हैं। फ्रेंड्स ये सारे जो फैक्ट्री हैं ये सी कोस्ट के आसपास ही हैं, क्योंकि आपको पता है कि शिप से ये लोग आते थे, तो जो, अ, शी को, अ, सी कोस्ट के पास में जो ची-, अ, जगह मिलेगी वहीं पे ये अपना इस्टेब्लिशमेंट कर लेते थे। बट दोस्तों सिक्सटीन, अ, सिक्सटी सेवन में डच एंड ब्रिटिश के बीच में एग्रीमेंट होता है, जिसमें ब्रिटिश लोग एग्री करते हैं कि वो इंडोनेशिया में नहीं जाएंगे, वहाँ से अपने क्लेम विड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। और जो डच होते हैं वो सेम चीज़ बोलते हैं कि हम India में अपना क्लेम नहीं रखेंगे, हम अपनी पूरी जो एक्टिविटीज़ हैं वो इंडोनेशिया में जो है उसको फोकस करेंगे। तो ये 1667 में इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो जाता है। और दोस्तों दूसरी बात ये भी थी, अ, कि जो डच लोग थे उनका मेनली जो ऑब्जेक्टिव था वो था ट्रेड। वो किसी भी तरह की एम्पायर बिल्डिंग एक्टिविटीज़ में इंटरेस्टेड थे ही नहीं, तो इससे इनको कभी नुकसान हुआ भी नहीं, ठीक है। तो ये इतना इनके लिए जानना हमारे लिए काफ़ी है। डच 1602 में आए थे, 1667 में एग्रीमेंट हुआ, पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में थी, ठीक है, इतना हम जान लेते हैं। अब अगले जो यूरोपियन थे जो भारत में आते हैं वो है इंग्लिश। अब इंग्लिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसको क्वीन एलिजाबेथ वन चार्टर देती है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1600 में, मीन्स साल का आखिरी दिन था। शुरुआत में ये जो चार्टर दिया था जिसमें एक्सक्लूसिव trading के राइट्स दिए थे, ये 15 साल के लिए दिए गए थे, लेकिन बाद में 1609 में इसको इनडेफिनेटली एक्सटेंड कर दिया था। अब ये लोग भारत में आते हैं और जो मुगल एम्परर्स थे उनसे ये लोग कंसेशन लेते हैं। अब ये सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि मुगल जो एम्परर थे वो इनको क्यों कंसेशन दे रहे थे। तो सबसे पहली जो चीज़ तो ये थी कि मुगल एम्परर को ये लगा कि Portuguese को काउंटर करने के लिए इंग्लिश लोग ज़रूरी हैं, इसलिए इनको भी trading कंसेशन देना स्टार्ट किया। सेकंड चीज़ ये भी थी कि जितना ज़्यादा कंपटीशन होगा India में उसका फ़ायदा किसको मिलेगा, जो इंडियन मर्चेंट्स होंगे उसी को तो इसका फ़ायदा मिलेगा। इसलिए जो मुगल एम्परर थे या, या जो लोकल किंग्स थे वो इनको कंसेशन वगैरह देते थे। अब दोस्तों ब्रिटिश जब भारत में आए थे तो शुरुआत से ही इनकी पॉलिसी क्लियर थी कि इन, इनको ट्रेड डिप्लोमेसी विद वॉर को कंबाइन करके अपनी पॉलिसीज़ को लगाना है। मींस ये केवल ट्रेड पे फोकस नहीं करेंगे, लेकिन इनको डिप्लोमेसी विद वॉर को भी करना है और जहाँ जहाँ पे इनकी फैक्ट्रीज रहेंगी वहाँ की टेरिटरी को इनको कंट्रोल करना है। तो ये पॉलिसी ये शुरू से ही लेके आए थे और इसको हम एंड तक भी देखेंगे, ठीक है दोस्तों। अब अगर हम इंग्लिश की बात करें तो अब हम देखते हैं कि इनके डिफरेंट डिफरेंट सेटलमेंट्स कौन से थे, किस ईयर में इन्होंने सेटलमेंट किया था। ये सभी क्वेश्चन बनते हैं prelims में। सबसे पहले सूरत में सोलह सौ तेरह में इन्होंने अपनी फैक्ट्री को इस्टेब्लिश किया था। आपको पता है, मैंने पहले बताया कि 1612 में सूरत में फाइट होती है Portuguese एंड ब्रिटिश की और उसमें ब्रिटिश लोग जीत जाते हैं। तो उसके बाद 1613 में ये अपनी फैक्ट्री वहाँ पे इस्टेब्लिश कर लेते हैं, ठीक है। Then 1616 में मसूलीपट्टनम में इनकी फैक्ट्री जो है वो इस्टेब्लिश होती है, ठीक है। वहीं अगर हम उड़ीसा की बात करें तो बालासोर में 1633 में इनकी फैक्ट्री इस्टेब्लिश होती है, ठीक है। Then Madras में फोर्ट सेंट जॉर्ज ये बनाते हैं, कब? 1639 में। ये सारी डेट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों prelims में क्रोनोलॉजी वाले क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये डेट्स आपको याद होनी चाहिए। Then उसके बाद हुगली में इनकी फैक्ट्री स्टार्ट होती है 1651 में, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया। तो हमने देखा कि वेस्ट में भी ये सूरत में थे, ठीक है ना। फिर अगर हम साउथ में बात करें तो उड़ीसा में भी ये ईस्ट में चले गए, ठीक है। मद्रास में इनका सेटलमेंट था, मसूलीपट्टनम में इनका सेटलमेंट था, हुगली में इनका सेटलमेंट था। तो भारत में हर तरफ ये लोग फैलना इन्होंने स्टार्ट कर दिया था, ठीक है दोस्तों। अब जो नेक्स्ट है वो है बॉम्बे, और वो बॉम्बे हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए दोस्तों, बॉम्बे शुरुआत में जो पोर्तुगल था उसके पास में था, ठीक है। बट 1662 में क्या होता है, जो Portuguese प्रिंसेस थी कैथरीन, उसकी शादी होती है, ठीक है, और डाउरी के रूप में, दहेज के रूप में बॉम्बे को गिफ्ट कर दिया जाता है किंग चार्ल्स टू को, ठीक है, जो कि ब्रिटेन के राजा थे, तो उनको गिफ्ट दे दिया जाता है। अब उसके बाद 1668 में जो ब्रिटेन गवर्नमेंट थी, जो ब्रिटेन के राजा थे, वो ईस्ट इंडिया कंपनी को एनुअल पेमेंट पे बॉम्बे हैंड ओवर कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, Portuguese ने डायरेक्टली ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं दिया था, Portuguese ने दिया था ब्रिटेन को, और फिर ब्रिटेन ने ईस्ट इंडिया कंपनी को एनुअल पेमेंट पे बॉम्बे हैंड ओवर किया था। और उसके बाद क्योंकि बॉम्बे की लोकेशन इतनी इंपॉर्टेंट थी, 1687 में सूरत से बॉम्बे हेडक्वार्टर शिफ्ट हो जाता है। एंड उसके बाद ये तो हो गया बॉम्बे, फिर वहीं 1698 जो कि कलकत्ता में फोर्ट विलियम का सेटलमेंट होता है, एंड ये फोर्ट विलियम ही बाद में जाके कलकत्ता बनता है। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 1662, 1668, 1687, then 1698, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद 1717, 1717 बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है हिस्ट्री का। इसमें क्या होता है, जो मुगल एम्परर थे उस समय फारूक सियार, वो इंग्लिश ब्रिटिश को एक फरमान जारी करते हैं, ठीक है। और इस फरमान में काफ़ी वैल्यूएबल प्रिविलेजेस होते हैं। दोस्तों प्रिविलेजेस क्या होते हैं, इस पर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीलिम्स में कि प्रिविलेजेस क्या होते हैं। ये बेसिकली trading कंसेशंस होते हैं, ठीक है। और इस फरमान को मैग्ना कार्टा भी बोला जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इस फरमान में क्या था, सबसे पहली चीज़ कि बंगाल में जो कंपनी के एक्सपोर्ट इंपोर्ट थे वो एडिशनल कस्टम ड्यूटी से एग्जेम्प्टेड हो जाते हैं, सबसे पहली चीज़, ठीक है। और दूसरी चीज़, जो कंपनी थी, कंपनी के ऑफिसर्स जो थे उनको दस्तक इशू करने की परमिशन मिल जाती है। दस्तक मीन्स पासेज। ये दस्तक क्या होते हैं दोस्तों, मान लीजिए कोई गुड ऐसा है जिस पे कस्टम ड्यूटी एग्जेम्प्ट कर दी गई है, तो उसके साथ में ये पास रहेगा कि भाई इस गुड पे कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, तो रास्ते में कोई भी उसको रोकेगा नहीं, कोई भी उससे आ, मतलब टैक्स वगैरह वसूल नहीं करेगा। तो इसलिए ये दस्तक, ये पासेज इशू किए जाते थे। तो ये काफ़ी बड़ा इवेंट था, क्योंकि इससे क्या होगा, इनका प्रॉफिट बढ़ेगा, क्योंकि इनको टैक्स कम देना पड़ रहा है, तो इसीलिए इसको मैग्ना कार्टा बोला जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये 1717 में हुआ था, 1717 में। अब हम बात करेंगे फ्रेंच की, इंग्लिश का तो इतना ही हमें जानना काफ़ी है। अब हम बात करेंगे फ्रेंच की। एंड दोस्तों अगर हम बात करें जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज भारत में आई थी तो जो सबसे स्ट्रॉन्ग थी वो दो ही थी, इंग्लिश एंड फ्रेंच। और इनके बीच में यूरोप में भी काफ़ी वॉर चलती थी और उसका ही नतीजा था कि जब से ये दोनों कंट्री भारत में थी तो इनके बीच में काफ़ी सारी वॉर्स होती हैं, ठीक है। और उसके बाद इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, एक दूसरे को एलिमिनेट करना। तो हम देखेंगे कि लास्ट में फ्रेंच लोग भारत से गायब हो जाते हैं, वो हार जाते हैं और केवल ब्रिटिश लोगों का आधिपत्य स्थापित हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो फ्रेंच लोग थे ये लास्ट यूरोपियन थे जो कि ट्रेडिंग के पर्पस से भारत में आए थे। अ, अगर हम इस, इनकी कंपनी की बात करें तो 1664 में French East India Company establish होती है, ठीक है। उसके बाद 67 में ये सूरत में अपनी फैक्ट्री लगाते हैं, देन 69 में मसूलीपट्टनम में एंड 73 में चंद्रनगर जो कि कलकत्ता था वहाँ पे ये अपनी फैक्ट्री स्टेब्लिश करते हैं। और इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट सेंटर होता है पौंडीचेरी, वो 1674 में बनता है। तो ये सारी की सारी डेट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। अब जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि Anglo and French, British and French के बीच में जो राइवलरी थी वो केवल इंडिया की नहीं थी, यूरोप में भी इनके बीच में काफ़ी राइवलरी थी। और, और इन दो, ये दोनों ही जो, अ, कंट्रीज थी, इन, इन्होंने क्या किया था, ये भारत की पॉलिटिक्स में शामिल हो गई थी। जो यहाँ के लोकल रूलर्स थे उनके आपसी इश्यूज में भी ये शामिल हो गए थे, इस वजह से भी इनके बीच में राइवलरी इंडिया में बढ़ गई थी, है ना। And the Anglo French rivalry in India reflected the traditional rivalry of England and France. Europe में इनके बीच में दो वॉर काफ़ी फेमस हैं। फर्स्ट होती है ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन, ठीक है, और दूसरी होती है सेवन इयर्स वॉर। और जिस, और जब जब ये वॉर यूरोप में होती है तब तब भारत में भी इनके बीच में लड़ाइयाँ होती हैं। तो जो ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन थी वो 1740 से लेके 1748 के बीच में हुई थी और इसका जो मेन मुद्दा था वो ये था मारिया थेरेसा का सक्सेशन, ठीक है। एक पक्ष को ब्रिटेन समर्थन दे रहा था और दूसरे पक्ष को फ्रेंच समर्थन दे रहा था, इसलिए इन दोनों के बीच में लड़ाई होती है। और जो सेवन इयर्स वॉर थी ये 1756 से लेके 63 के बीच में हुई थी। और इसका कारण भी क्या था, जो रिच प्रोविंस थी ऑस्ट्रिया की सिलेसिया, उसको लेके ये वॉर हुई थी, ठीक है। अब दोस्तों जब दोनों लोग भारत में आ गए हैं तो इनके बीच में कंपटीशन हुआ, फाइट हुई और तीन वॉर काफ़ी फेमस है, थ्री कार्नेटिक वॉर्स। और इन कार्नेटिक वॉर्स ने ये डिसाइड किया कि भारत पे इंग्लिश का कंट्रोल रहेगा, ना कि फ्रांस का, ठीक है दोस्तों। तो ये तीनों वॉर्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हम केवल इसमें इनका इम्प्लीकेशन देखेंगे कि इनका इम्प्लीकेशन क्या पड़ा भारत पे, इतना ही हमारे लिए जानना जरूरी है, पूरी डिटेल में जाने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो टोटल तीन वॉर हुई थी, ठीक है। सबसे पहली जो वॉर थी वो 1740 से लेके 1748 के बीच में हुई थी। अब यहाँ पे दो चीज़ें हमें समझनी होगी कि कार्नेटिक का मतलब क्या था। तो जो यूरोपियन लोग थे वो कोरोमंडल कोस्ट और उसके हिंटरलैंड को कार्नेटिक के नाम से बुलाते थे। तो सबसे पहली चीज़ तो ये हमें पता होनी चाहिए कि कार्नेटिक था क्या, ठीक है। और दूसरी चीज़, जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर थी वो ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन का एक्सटेंशन थी इंडिया में। तो ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, तो ये दोनों पॉइंट आपको पता होने चाहिए। अब जब ये वॉर होती है तो बाद में 1748 में इसका रिजल्ट क्या होता है कि एक treaty of Aix la Chapelle sign होती है। केवल इस ट्रीटी का नाम हमें पता होना चाहिए और ये किस ईयर में हुई थी, बाकी डिटेल जानने की हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस वॉर का सिग्निफिकेंस क्या था। इस वॉर का सिग्निफिकेंस क्या था कि ये यूरोपियंस के लिए एक आई ओपनर थी। आई ओपनर क्यों थी? क्योंकि यूरोपियन लोगों को ये पता चल गया था कि एक स्मॉल डिसिप्लिन आर्मी भी बहुत बड़ी इंडियन आर्मी को डिफीट कर सकती है, ठीक है। तो इससे जो European Countries थी उनका कॉन्फिडेंस बढ़ा कि हम भारत में अपना साम्राज्य स्थापित कर सकते हैं क्योंकि हमारी फोर्स काफ़ी सुपीरियर है। तो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर का ये सिग्निफिकेंस था। इसके बाद जो सेकंड कार्नेटिक वॉर थी वो होती है 49 से लेकर 54 के बीच में, ठीक है। और इसमें बैटल ऑफ अंबुर 1749 वो काफ़ी फेमस है, ठीक है। अब इस वॉर की इम्प्लीकेशन या सिग्निफिकेंस क्या थी कि इससे यूरोपियन कंट्री की जो गवर्नमेंट थी, जो उनकी अथॉरिटी थी, उनको ये पता चल गया था कि इंडियन अथॉरिटी का सपोर्ट उनको ज़रूरी है ही नहीं, ठीक है। यूरोपियन सक्सेस के लिए इंडियन अथॉरिटी की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि चीज़ें उल्टी थी। जो इंडियन अथॉरिटी थी वो अपनी सक्सेस के लिए यूरोपियन सपोर्ट पे डिपेंडेंट थी, ठीक है दोस्तों। तो फर्स्ट वॉर में हमको क्या पता चला कि स्मॉल आर्मी बड़ी आर्मी को डिफीट कर सकती है। दूसरी वॉर में हमको पता चला, हमें मतलब यूरोपियन को पता चला कि वो इंडियन सपोर्ट पे डिपेंडेंट नहीं है, वो खुद से ही अपनी सक्सेस कर सकती हैं, बल्कि जो इंडियन अथॉरिटी है वो खुद यूरोपियन सपोर्ट पे डिपेंडेंट है। तो ये तो हो गया था सेकेंड कार्नेटिक वॉर। अब जो थर्ड कार्नेटिक वॉर थी वो थी 1758 से 63 के बीच में, और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बैटल थी वो थी बैटल ऑफ वांडीवाश, जो कि 1760 में हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस बैटल ने ये डिसाइड कर दिया था कि फ्रेंच भारत में अब नहीं रहेंगे, उनका कोई पॉलिटिकल एम्बिशन नहीं रहेगा और भारत पे केवल ब्रिटिश लोगों का ही शासन चलेगा, ठीक है दोस्तों। तो बैटल ऑफ वांडीवाश 1760 बहुत इंपॉर्टेंट है और हम देखते हैं कि 1760 आते आते जो ब्रिटिश थे उन्होंने सब European Countries को पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से हटा दिया था, ठीक है। बस उनके कमर्शियल इन्फ्लुएंस ही थे, कोई भी पॉलिटिकल उनकी एम्बिशन नहीं थी, ठीक है दोस्तों।
अब अगर हम इस वॉर का सिग्निफिकेंस देखें तो वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, इसमें treaty of peace of Paris sign होती है 1763 में, ठीक है। और इसमें होता क्या है कि जितनी भी फ्रेंच की फैक्ट्रीज होती है इंडिया में वो उनको वापस लौटा दी जाती है, बट उनका जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस था वो खत्म हो जाता है। तो just like, just like other countries जैसे कि फ्रेंच, Portuguese, डच, इन सब की तरह ही जो फ्रेंच थे वो केवल कमर्शियल स्फीयर में अपने आप को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और जो इंग्लिश थे वो सुप्रीम यूरोपियन पावर बन जाते हैं। अब यहाँ पे हमें ये भी देखना होगा कि जहाँ तक डच की बात है तो इंग्लिश एंड डच के बीच में 1759 में बैटल होती है, बैटल ऑफ बिदारा, और इसमें इंग्लिश लोग डच को हरा देते हैं। तो मीन्स सारा कंपटीशन खत्म हो जाता है और भारत में अब केवल एक ही सुप्रीम पावर बचती है, वो थे इंग्लिश। तो 1760 आते आते सारे जो यूरोपियन काउंटर पार्ट्स थे उनको एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। अब इंग्लिश आगे बढ़ेंगे और जो इंडियन किंग्स थे उनको ये एलिमिनेट करेंगे, तो वो अगला चैप्टर हमारा होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया बैटल ऑफ बिदारा 1759। अब दोस्तों अगला जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो आती है जिस पर क्वेश्चन बन सकता है कि English success and French failure के क्या कारण थे। तो काफ़ी सारे कारण थे, हम वन बाय वन सबको देखेंगे। सबसे पहला कि जो इंग्लिश कंपनी थी वो एक प्राइवेट कंपनी थी, जबकि जो फ्रेंच थी वो एक स्टेट कंसर्न थी। तो दोस्तों स्टेट कंसर्न है तो उसमें डिसीजन मेकिंग इतनी अच्छी नहीं थी, काफ़ी डिले होता था, फंड्स की प्रॉब्लम थी, तो ये सारी प्रॉब्लम्स इंग्लिश में नहीं थी, इसलिए वो कंपनी की सक्सेस उसको मिली। दूसरा, नेवी की जहाँ तक बात है तो इंग्लिश नेवी काफ़ी सुपीरियर थी, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश के पास तीन इंपॉर्टेंट प्लेसेस थे, कैलकाटा, बॉम्बे एंड मद्रास, जबकि फ्रेंच के पास केवल एक ही इंपॉर्टेंट प्लेस था, पौंडीचेरी, जहां से वो कंट्रोल करते थे, तो इसका भी फर्क पड़ा था। इसके अलावा दोस्तों जो फ्रेंच लोग थे उन्होंने क्या किया, अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को सबऑर्डिनेट कर दिया और जो उनकी टेरिटोरियल एम्बिशंस थी उस पर ज़्यादा फोकस किया। वो जो लोकल रूलर्स थे उनके झगड़ों में शामिल हो गए। इससे हुआ क्या, क्योंकि कमर्शियल इंटरेस्ट को आप सबऑर्डिनेट कर रहे हो तो फंड्स का इश्यू हो गया, जबकि ब्रिटिश लोग जो थे उन्होंने कभी भी अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को निग्लेक्ट नहीं किया, इसलिए हमेशा उनके पास फंड्स की प्रॉब्लम कभी हुई नहीं, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया अगला पॉइंट। देन इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जो कमांडर्स थे वो ब्रिटिश कैंप में काफ़ी सुपीरियर थे। काफ़ी सारे उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं, sir Eyre Coote, major Stringer Lawrence, Robert Clive, ये सभी सुपीरियर कमांडर्स थे। और वहीं पे फ्रेंच में, फ्रांस में केवल एक ही था, डुप्लेक्स, ठीक है। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, वो है डेंस। ये डेंस जो थे ये 1616 में इनकी ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है 1620 में, ये त-, तंजावर, तंजोर में अपनी फैक्ट्री इस्टेब्लिश करते हैं। बट दोस्तों जहाँ तक दानिश की बात है तो इनका मेन फोकस था मिशनरी एक्टिविटीज़ पे, ठीक है। अ, कॉमर्स में इनका ज़्यादा फोकस था नहीं, तो इसलिए हमारे लिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। केवल हमें इतना पता होना चाहिए कि 1616 में इनकी कंपनी इस्टेब्लिश होती है, 1620 में त-, अ, तंजोर में ये अपनी फैक्ट्री इस्टेब्लिश करते हैं और इनका फोकस होता है मिशनरी एक्टिविटीज़ पे, ना कि कॉमर्स पे, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया। अब दोस्तों अब हम बात करेंगे जो हमारा सेकंड, अ, टॉपिक है, India on the eve of British conquest. मतलब 1760 में जब बात हो रही थी तब इंडिया की पोजीशन क्या थी। तो दोस्तों आपको पता है कि, अ, इंडिया पे मुगल लोगों का अधिकार था, साम्राज्य था, और जो औरंगजेब था वो सबसे पावरफुल, उस समय सबसे पावरफुल मुगल, अ, एम्परर था 1658 से लेकर 1707 के बीच में। लेकिन इसके बाद के जितने भी एम्परर थे वो बहुत ही वीक एम्परर थे और 1707 के बाद ही माना जाता है कि जो मुगल रूल था उसका एंड होना स्टार्ट हो गया था। तो हम उसको देखेंगे कि क्या कारण थे, अ, कि मुगल्स के पतन के पीछे उनके सामने क्या चैलेंजेस थे। अ, सबसे पहला चैलेंजेस था एक्सटर्नल चैलेंजेस, क्योंकि जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर था उस पर किसी ने ध्यान दिया ही नहीं था, तो वहाँ से काफ़ी इन्वेजन होता था। जैसे कि नादिर शाह का इन्वेजन हुआ, अ, 38-39 में, वो पिकॉक थ्रोन, कोहिनूर डायमंड लेके चला गया था, आपको पता होगा। सेकंड था, अ, अहमद शाह अब्दाली, जो कि 1748 से 1767 के बीच में काफ़ी बार उसने इंडिया को इन्वेड किया और इससे कहीं ना कहीं जो मुगल पावर थी उस पर काफ़ी बड़ा एक धक्का लगा, ठीक है, क्योंकि वॉर्स में ही सब लोग इन्वॉल्व हैं, फाइनेंस की भी की भी प्रॉब्लम होती थी, ठीक है। तो ये सब, ये सारे तमाम इशू थे जिसकी वजह से मुगल्स काफ़ी परेशान थे, ठीक है। दूसरा था इंटरनल चैलेंजेस। वो क्या थे कि औरंगजेब के बाद काफ़ी वीक रूलर्स आए थे, स्ट्रॉन्ग रूलर कोई था ही नहीं। ये सारी उन, अ, रूलर्स की लिस्ट है जो कि औरंगजेब के बाद में थे, इनको पे हमें ज़्यादा फोकस नहीं करना है, ठीक है। जो हमारे काम के हैं वो है, अ, अकबर टू। अकबर टू क्यों काम का है? क्योंकि अकबर टू 1806 से लेके 37 इसने राजा राम मोहन राय को राजा का टाइटल दिया था, ठीक है। राम मोहन राय को हम जब राजा बोलते हैं तो वो टाइटल इनको अकबर टू ने दिया था। इसके अलावा जो सेकंड इंपॉर्टेंट एम्परर थे वो थे शाह आलम टू, 1759 से 1806। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इनके दौरान ही थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी 1761 एंड बैटल ऑफ बक्सर भी इन्हीं के का-, कार्यकाल के दौरान हुई थी, ठीक है दोस्तों। एंड आलमगीर टू ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि 1757 में बैटल ऑफ प्लासी आलमगीर टू के टाइम पे ही हुई थी, ठीक है। तो ये बैटल ऑफ प्लासी के लिए ये फेमस है, ठीक है। तो इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उस समय कौन जो था एम्परर था, ठीक है दोस्तों। Then last जो मुगल एम्परर थे वो थे बहादुर शाह टू, 1837 से 1857, ये आखिरी मुगल एम्परर थे। और अगर हम लीगल टर्म्स की बात करें तो 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को भारत में मुगल एम्पायर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उस समय क्वीन विक्टोरिया का डिक्लेरेशन आ जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये एक रीज़न ये था कि क्यों पतन हुआ, क्योंकि जो मुगल एम्परर थे वो काफ़ी वीक थे, ठीक है। एंड दूसरे रीजंस क्या थे कि जो जमींदार थे, ठीक है, जो जागीरदार थे, वो सब अब अपनी टेरिटोरियल एम्बिशंस को लेके मुगल साम्राज्य से हटते जा रहे थे, ठीक है। जहाँ तक जमींदार की बात है तो वो नोबिलिटी का साथ दे रहे थे और नो, और जो नोबेल्स थे उनकी खुद की इंडिपेंडेंट किंगडम होने की आ, उनकी ख्वाहिशें थी। तो इस व, इस वजह से जो मुगल एम्पायर था उसको काफ़ी नुकसान हुआ, क्योंकि जो मुगल एम्पायर था वो दो लोगों के ऊपर टिका हुआ था, जमींदार एंड जो नोबेल्स थे जिनको हम जागीरदार भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही अपने पर्सनल इंटरेस्ट को सर्व कर रहे थे, ना कि जो मुगल एम्पायर था उसके इंटरेस्ट को सर्व कर रहे थे। दूसरा कारण था कि जो जागीरदार थे उसका क्राइसिस हुआ, नोबिलिटी का क्राइसिस हुआ, क्योंकि उनके बीच में काफ़ी म्यूचुअल राइवलरी थी, जेलसी थी, आपस में लड़ाई झगड़े होते थे पावर के लिए। तो ये भी एक कारण बना डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर का। इसके अलावा अ, अगला जो रीज़न था वो था कि जो रीजनल किंगडम्स थे उनका उदय हुआ था, जैसे कि जाट, सिख, मराठा, तो इससे भी धक्का लगा था। अब दोस्तों जो मुगल एम्पायर था वो पर्सनल डेस्पोटिज्म पे आधारित था। मींस अगर एम्परर अच्छा होगा, उसका कैरेक्टर अच्छा होगा तो शासन अच्छा चलेगा। तो हमने देखा औरंगजेब के बाद में जो मुगल एम्परर थे वो वीक थे, तो इस वजह से जो मुगल शासन था वो भी वीक होता चला गया था, ठीक है। और दूसरी चीज़, जो मुगल्स थे उनमें कोई एक फिक्स लॉ ऑफ सक्सेशन नहीं था, ठीक है। जो एम्परर था उसके जितने भी बच्चे होते थे वो एम्परर बनने के लिए लड़ाई झगड़े करते थे, तो इससे भी क्या है कि उसकी जो यूनिटी थी उस पर बहुत बड़ा एक फ़र्क पड़ा था, ठीक है। और क्योंकि जागीरदार, जमींदार ये सब, ये सभी अपने पर्सनल इंटरेस्ट को सर्व कर रहे थे, इसलिए जो आर्मी थी वो भी डेटियोरेट होने लगी थी। एंड बाद में हम ये भी देखते हैं कि इतना बड़ा साम्राज्य था जो कि वीक रूलर्स के लिए उसको गवर्न करना इतना आसान था नहीं। इसके अलावा जो औरंगजेब की Religious policy, डेक्कन पॉलिसी, ये भी एक कारण थी किस चीज़ की, मुगल साम्राज्य के पतन की, ठीक है दोस्तों। तो इन सब कारणों की वजह से जो मुगल साम्राज्य था उसका पतन हुआ। दूसरे थे इकोनॉमिक एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स, क्योंकि देखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फ्रंट पे कुछ भी काम नहीं हुआ, जबकि जो यूरोपियंस थे वो सब इसमें काफ़ी एक्टिव थे, तो इसका नुकसान मुगल्स को हुआ। और दूसरी बात, जो मुगल्स का जो तरीका था काम करने का वो ये था कि वो जो मनसाब्स होते थे उनको लैंड वगैरह देते थे और रेवेन्यू की जगह मतलब सैलरी की जगह उनको लैंड दी जाती थी। बट एक समय ऐसा आ गया कि लैंड बची ही नहीं डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, तो उससे भी काफ़ी इनको नुकसान हुआ था। ठीक है दोस्तों, अब उस समय अगर हम इंडियंस की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें तो वो कोई इतनी अच्छी थी नहीं, ठीक है, बट इतना तो है कि ब्रिटिश रूल के बाद जो कंडीशन हुई थी उससे काफ़ी अच्छी कंडीशन थी उस समय इंडिया की। हालांकि एग्रीकल्चर में भी हम लोग काफ़ी पीछे थे क्योंकि रेंट्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा थे, टैक्सेस वगैरह काफ़ी लगते थे, तो कंडीशन अच्छी नहीं थी। बट अगर हम कंपेयर करें मुगल टाइम पे किसानों की पोजीशन और ब्रिटिश टाइम पे किसानों की पोजीशन, तो ज़मीन आसमान का अंतर था। ठीक है, उस समय लोग खुश थे। ठीक है, तो ये तो हो गया एग्रीकल्चर। जहाँ तक हम ट्रेड एंड इंडस्ट्री की बात करें तो हम लोग इसमें सेल्फ सफिशिएंट थे। हमारे हैंडीक्राफ्ट्स, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स पूरे वर्ल्ड में फेमस थे। ठीक है, भारत को सिंक ऑफ प्रीशियस मेटल्स बोला जाता था क्योंकि, अ, सिल्वर एंड गोल्ड का इंपोर्ट होता था। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए उस समय हमारे एक्सपोर्ट ज़्यादा थे, इंपोर्ट कम थे, तो भारत की पोजीशन ट्रेड एंड इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छी हुआ करती थी। हमारे प्रोडक्ट्स की पूरे वर्ल्ड में फॉरेन मार्केट में डिमांड होती थी। तो ये एक बहुत अच्छा पॉइंट था। एंड ब्रिटिश लोगों के आने के बाद इस चीज़ पे सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। हम जो सेल्फ सफिशिएंट थे, हम बाद में टोटली डिपेंडेंट हो गए। हमारे जो हैंडीक्राफ्ट थे, हमारे जो, अ, इंडस्ट्रीज थी, वो सभी नष्ट हो गई थी। ठीक है दोस्तों, अब अगली चीज़ आती है, अ, कि कौन-कौन से आइटम थे जो इंपोर्ट के थे और कौन-कौन से आइटम थे जो एक्सपोर्ट के थे। इस पर क्वेश्चन पूछा जा चुका है और ये इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको अच्छे से, अ, देखिएगा कि इंपोर्ट के आइटम थे, अ, pearls, coffee, tea, sugar, gold, drugs वगैरह का हम इंपोर्ट करते थे। और एक्सपोर्ट के आइटम कौन से थे? Cotton textiles, silk, indigo, saltpetre, opium, rice, wheat, sugar, pepper, इन सब का, स्पाइसेस, इन सब का हम जो है एक्सपोर्ट करते थे। इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीलिम्स में, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है, कि क्या-क्या आइटम एक्सपोर्ट के थे और क्या-क्या आइटम इंपोर्ट के थे। ठीक है दोस्तों, अब अगली जो चीज़ आती है स्टेट ऑफ एजुकेशन। तो ऑब्वियस सी बात है कि उस समय हमारी जो एजुकेशन थी वो ट्रेडिशनल थी। हमारा फोकस जो था वो literature, law, religion, philosophy and logic पे ज़्यादा था। और जहाँ तक टेक्नोलॉजी, ज्योग्राफी या साइंस की बात है, हमारा फोकस था ही नहीं, किसी भी एम्परर ने उस पर ध्यान दिया ही नहीं। ठीक है, हिंदू मुस्लिम में एलिमेंट्री एजुकेशन पे फोकस दिया जाता था। हिंदुओं के लिए पाठशाला होती थी, जबकि मुस्लिम लोगों के लिए मकताब्स होते थे। अब ये मकताब्स टर्म हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब होता है जो मुस्लिम बच्चों के लिए जो स्कूल होते थे उसको मकताब बोला जाता था। और जहाँ तक, अ, फीमेल की बात थी, जहाँ तक लोअर कास्ट लोगों की बात थी, तो उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल नहीं थी। सोसाइटल सेटअप ऐसा था कि जो सोसाइटी थी वो डिफरेंट कास्ट और सेक्ट में डिवाइडेड थी। एक पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, caste, religion, region, tribe and language के बीच के बेसिस पे डिवाइड हो रखे थे पीपल। ठीक है दोस्तों, और जहाँ तक वुमेन की बात है तो जो अपर क्लास की वुमेन थी वो घरों में ही रहती थी, जबकि जो लोअर क्लास की, अ, वुमेन थी वो फील्ड्स पे काम करती थी। बहुत सारे सोशल एविल्स थे, पर्दा, सती, चाइल्ड मैरिज, पॉलीगेमी, ये सब उस समय काफ़ी बड़े लेवल पे चलते थे और बाद में काफ़ी सारे सोशल रिफॉर्म्स भी हुए जहाँ पे वुमेन की पोजीशन को सुधारने की बात होती है। दहेज की प्रथा थी और जो हिंदू विडो थी उसकी पोजीशन बहुत ही ख़राब थी। तो जहाँ तक वुमेन की बात है तो उनकी स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट वन आता है स्लेव्स। गुलाम लोग काफ़ी ज़्यादा थे। ऐसा नहीं कि गुलाम केवल अमेरिका में थे या यूरोप में ही थे, भारत में भी जो गुलाम की जो प्रिवलेंस था वो काफ़ी ज़्यादा था। लेकिन भारत के जो गुलाम थे उनकी पोजीशन थोड़ी अच्छी थी अगर हम कंपेयर करें यूरोप से। ठीक है, उनको सर्वेंट की तरह ट्रीट किया जाता था, डोमेस्टिक वर्क में उनका यूज होता था। ठीक है, और इनकी मैरिज से जो बच्चे पैदा होते थे उनको फ्री सिटीजन माना जाता था। लेकिन देखिए दोस्तों, यूरोपियन के आने के बाद स्लेवरी की जो, अ, पोजीशन थी वो बढ़ गई थी। ठीक है, स्लेव ट्रेड भारत में बढ़ गया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्लेव ट्रेड यूरोपियन के आने के बाद कम हुई कि ज़्यादा हुई। मैंने आपको शुरू में बताया था ट्रायंगुलर ट्रेड। ठीक है, तो उससे हम समझ सकते हैं कि जो स्लेव ट्रेड थी वो बढ़ गई थी। तो दोस्तों ये मैंने स्पेक्ट्रम के दोनों, अ, टॉपिक यहाँ पे कवर कर दिए हैं। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि एनसीईआरटी में दिए हुए हैं और दोस्तों ये सब कीवर्ड्स हैं जो आपको याद होने चाहिए, इनका मीनिंग क्या है, क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं। तो ये स्लाइड आपके लिए है, ठीक है, आप इस स्लाइड को पढ़िए, इसमें साफ काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है और ये पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। ठीक है, तो आप वहाँ से भी इस इन्फॉर्मेशन को ले सकते हो। इसको मतलब बताने की ज़रूरत कुछ है नहीं, आप खुद ही इसको पढ़ के समझ जाओगे। तो दोस्तों मैं अपना जो लेक्चर है उसको यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ, है ना दोस्तों। और, अ, शुरू में मैंने आपको बताया था कि आपको एक गूगल फॉर्म का लिंक दिया हुआ है, आप उस फॉर्म में मेरे इस लेक्चर को रिव्यू कर सकते हैं और क्या मुझे सुधार करना है, क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है, वो आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके अला-, इसके अलावा दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारे के सारे अपडेट्स आपको टाइमली मिलते जाएं। ठीक है दोस्तों, हम फिर मिलेंगे सेकंड, अ, वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।